ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। जैसा कि आपको पता है, इस बार परिवर्तनी एकादशी 14 सितंबर यानी कि शनिवार के दिन रखी जाएगी। तो जो परिवर्तनी एकादशी है, इसका शुभ मुहूर्त क्या है, पारण का समय क्या है, सारा सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो आगे बढ़ने से पहले विष्णु भगवान के प्रिय भक्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की कृपा सदैव ही आप पर बनी रहे। तो परिवर्तनी एकादशी हर साल भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को ही परिवर्तनी एकादशी कहा जाता है और इसी दिन ही इसका व्रत रख मान्यता है कि इस दिन विष्णु जी की पूजा से मोक्ष की प्राप्ति होती है। परिवर्तनी एकादशी हिंदू धर्म में हर माह के शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि को ही एकादशी व्रत रखा जाता है। यह विशेष दिन विष्णु जी की पूजा आराधना के लिए समर्पित होता है। वहीं भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को परिवर्तनी एकादशी कहा जाता है। इस दिन विष्णु जी की उपासना का बड़ा महत्व होता है। धार्मिक मान्यता के अनुसार परिवर्तनी एकादशी के दिन व्रत और उपवास रखने से जीवन में सकारात्मक बदलाव आते हैं और साधक को अक्षय फलों की प्राप्ति होती है। इस एकादशी को पद्मा एकादशी और वामन एकादशी भी कहा जाता है। आइए जानते हैं परिवर्तनी एकादशी का सही डेट, पूजा विधि, पारण टाइमिंग क्या है। तो परिवर्तनी एकादशी कब है? दिक्र पंचांग के अनुसार भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि का आरंभ 13 सितंबर को रात दस बजकर चालीस मिनट पर होगा, यानी कि 13 तारीख को ही रात को दस बजकर चालीस मिनट पर जो परिवर्तनी एकादशी है इसका प्रारंभ हो जाएगा। अगले दिन 14 सितंबर 2024 को आठ बजकर इकतालीस मिनट पर समाप्त होगा। ऐसे में उदया तिथि के अनुसार 14 सितंबर 2024 को ही एकादशी का व्रत रखा जाएगा। इसके अलावा इसका जो पारण का टाइमिंग है वो 15 सितंबर 2024 को सुबह छः बजकर छः मिनट से लेकर सुबह आठ बजकर चौंतीस मिनट तक इसके पारण का समय रहेगा। परिवर्तनी एकादशी की पूजा विधि। परिवर्तनी एकादशी के दिन सुबह जल्दी उठे, स्नानादि के बाद स्वच्छ कपड़े धारण करें। इसके घर के मंदिर की साफ सफाई करें, पूजा आरंभ करें, श्री हरि विष्णु का ध्यान करें, संभव हो तो फलाहार व्रत भी रखें। अब विष्णु जी के फल फूल, धूप दीप और नैवेद्य अर्पित करें। विष्णु जी के ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करें। इसके बाद विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करें। अंत में विष्णु जी और माँ लक्ष्मी के साथ सभी देवी देवताओं की आरती करें। एकादशी व्रत में क्या करें? एकादशी व्रत में मधुर बोले। व्रत में आम, अंगूर, केला, ड्राई फ्रूट का सेवन कर सकते हैं। इस व्रत में मौन जाप, कीर्तन और शास्त्रों का पाठ करना लाभकारी होता है। विष्णु जी के मंत्रों का जाप करें और प्रभु का ध्यान करें। एकादशी व्रत में क्या नहीं करें? एकादशी व्रत के दिन क्रोध से बचें। भोग में बाकी प्रसाद को ग्रहण करें, लेकिन तुलसी ग्रहण दल ग्रहण न करें। कहा जाता है कि एकादशी व्रत के दिन बाल नहीं कटवाना चाहिए। एकादशी व्रत के दिन झाड़ू नहीं लगाना चाहिए। व्रत के दौरान किसी की निंदा न करें। निद्रा, जुआ, चुगली, चोरी, हिंसा और झूठ से दूर रहें। इस दिन व्रती को गोभी, गाजर, शलजम और पालक का सेवन नहीं करना चाहिए। इस व्रत में तामसिक भोजन, मसूर, उड़द और चने की दाल के सेवन की मनाही होती है। धन्यवाद।